Hello friends, welcome my channel. आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Radha ji की सिंपल फ़ूड रेसिपीज़ में। आज मैं आप सभी के लिए यहाँ shahi paneer ki sabji लेके आई हूँ, रसीली वाली। इसको बनाना बहुत ही आसान है, खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है और बहुत ही सिंपल तरीके से जो है आज हम शाही पनीर की रसीली सब्जी बनाएँगे। उसके लिए हमने यहाँ ढाई सौ ग्राम जो है पनीर ले लिया है और इसके जो पीसेस कट कर लेने आप चाहो जैसे पीसेस कट कर सकते हो, छोटे बड़े। मैंने यहाँ इनको बीच के साइज़ में ही काटा है। सभी पनीर की जो है हमने कटिंग कर लिए है। तीन चार हमने यहाँ प्याज ली थी, छोटी छोटी थी, उनको चार चार भागों में बांट लिया था मोटा मोटा। एक से डेढ़ इंच अदरक के टुकड़ों को भी बड़ा काट लिया है छीलने के बाद मिर्ची को भी हरी मिर्च को बड़ा काट लिया और लहसुन को भी हमने यहाँ छील लिया है, सात से आठ लहसुन की कली। टमाटर थे दो बड़े साइज़ के, उनको भी हमने बड़ा बड़ा यहाँ काट लेना है, ठीक है। चलते हैं फिर नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। गैस ऑन करके हमने जो गैस पे कढ़ाई रख दी, फुल फ्लेम ऑन करके, जिससे ऑयल गर्म हो जाए। यहाँ हमने जो है रिफाइंड ऑयल लिया है और ये मैंने लिया है पच्चीस ग्राम के लगभग ऑयल। ऑयल बहुत कम ही लेना है आपको कि खाली हमारे जो मसाले हैं, प्याज वगैरह हैं, जो अच्छे से हल्के फ्राई हो जाए, इसीलिए। और इनको जो है हमें हल्का कलर चेंज करने तक प्याज को फ्राई कर लेना है। सबसे पहले हम जो है इसमें प्याज ही डालेंगे, मिर्ची, अदरक, लहसुन और इनको नहीं डालना है। जब प्याज का हमारे का हल्का कलर चेंज हो जाएगा ना, उसके बाद जो है हम इसमें बाकी सब चीज़ें डालेंगे। इस तरीके से जब हमारी सब्जी की जो ग्रेवी बनाते हैं ना हम ऑयल में फ्राई करने के बाद, तो उसका जो टेस्ट होता है ना वो एक अलग ही होता है और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। यदि आपको ज़्यादा ऑयल पसंद नहीं हो तो आप इस जगह सिंपल भी प्याज, लहसुन, अदरक को इनको पीस के डाल सकते हो। बाकी इसका जो टेस्ट है वो अलग आता है। आप एक बार इस तरीके से बनाएं, आपको बहुत अच्छी लगेगी ये सब्जी। उसके बाद जो हमारी प्याज का हल्का कलर चेंज हो गया, फिर हमने मिर्ची, अदरक, लहसुन को भी डाल के इसमें चला लिया है एक से डेढ़ मिनट के लगभग, और उनका भी जो कलर है अच्छे से चेंज हो गया है। मिर्ची भी लग रही है, फ्राई हो गई है। उसके बाद इसमें जो है हम टमाटर रख रखे थे हमने, उन्हें डाल देंगे। टमाटरों को भी हम चलाते हुए यहाँ पका लेंगे। गैस की जो फ्लेम है हम मीडियम ही रखेंगे और है ना, ना ज़्यादा स्लो ना ज़्यादा फुल, बीच की आंच पे पका लेंगे, क्योंकि हमें यहाँ इनका कच्चा पानी निकालना है खाली, हमें इनको ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। और टेस्ट के अकॉर्डिंग आप यहाँ थोड़ा सा नमक डाल दो, पर नमक को ध्यान रखते हुए डालना कि सब्जी में आपको फिर बाद में कितना डालना है। यहाँ पर नमक डालेंगे वो हम ओनली टमाटर को देखते हुए डालेंगे कि जिससे हमारे टमाटर हैं वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, बस उतना ही हमें यहाँ नमक डालना है। और इसको जो है हम कवर करके रख देंगे। ढक के रखने से जो है टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। और एक डेढ़ मिनट के लगभग रख देंगे स्लो गैस पे, हाँ, क्योंकि नहीं तो मीडियम पे ही जल जाएँगे नीचे से सारे। टमाटर की जो स्किन सी दिख रही है, खाल सी, वो सॉफ्ट हो गई है। और एक को दबा के भी हम देख लेंगे, वो आसानी से दब रही है, इसका मतलब हमारे टमाटर है जो अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। इतना ही हमें यहाँ इनको सभी चीज़ों को पकाना था, ज़्यादा नहीं पकाना है, पूरी तरीके से नहीं पकाना है मेरा मतलब। इन सभी को जो अब हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
प्लेट में निकालने के बाद इन्हें हमें ठंडा होने के लिए रख देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर सेम उसी कढ़ाई में जो है हम ऑयल और डाल देंगे। सौ ग्राम के लगभग मैंने यहाँ ऑयल डाल दिया है, रिफाइंड ऑयल। आप चाहो सरसों का ऑयल या मूंगफली के ऑयल किसी को भी डाल सकते हो। और ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। मिक्सी के जार में डाल के हमने वो सारी चीज़ें पीस ली थी और एक अलग ही पेस्ट बना लिया है। उसका कलर बहुत ही सुंदर लग रहा है। इस तरीके से बनाते हैं तो खाने में बहुत बहुत ज़्यादा सब्ज़ी अच्छी लगती है। ऑयल जो हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है, उसके बाद इसमें हमें एक चम्मच जीरा डाल देंगे और जीरे को चटकने देंगे और थोड़ी सी हींग डाल देंगे। हींग जो है खाने में पचाने में मदद करती है और हींग का जो टेस्ट है वो हर सब्ज़ी में अच्छा लगता है। और इनको चटक लेने देना है थोड़ा। उसके बाद जो हमने टमाटर और इन सब की प्यूरी बना के रखी थी, प्याज वगैरह की, उसको ऐड कर देंगे इसी में। चलाते हुए इनको हम सभी को मिक्स कर लेंगे। और जो चिपक जाती है जार में पेस्ट हमारा, उसको भी थोड़ा सा वहाँ पानी डाल के वो घोल को इधर उधर से निकालते हुए इसी में ऐड कर देंगे, ठीक है। और इसको स्लो गैस पे हम अब मसाले ऐड कर देते हैं इस पर आधी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे हम इसमें। और एक चम्मच के लगभग इसमें जो है हम लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रहे हैं। आप यदि तीखा कम खाते हो तो मिर्च की क्वांटिटी है जो कम रखना है, बहुत तीखी मिर्च है। और थोड़ी सी कलर के लिए यहाँ कश्मीरी मिर्च भी डाल देंगे, वो एक चम्मच हम यहाँ धनिया पाउडर लेंगे। और उसके बाद जो है इसमें हम थोड़ी सी यहाँ कसूरी मेथी भी डाल देंगे। कसूरी मेथी का जो टेस्ट आता है ना सब्ज़ी में, वो बहुत ही अच्छा आता है और सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है, खाने में आपको बहुत ही पसंद आएगी। इस तरीके से यदि आप अपने सब्ज़ी बनाओगे ना तो आपको ये सब्ज़ी की अच्छी लगेगी। चलाते हुए इन सभी को हम जो है मिक्स कर देंगे। मसाले को अभी हम पकाएँगे जब तक कि इसमें से अच्छे से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाएगा ना, जब तक हमें यहाँ ये ग्रेवी पका लेनी है। हालाँकि कच्चापन तो इसका पहले ही निकाल चुके थे हम, पर जो हमने मसाले डाले इनको भी अच्छे से फ्राई होना ज़रूरी है, जब ही सब्ज़ी में जो है अच्छा टेस्ट आता है। जितनी अच्छी सब्ज़ी को हम मसाले को भून लेते हैं ना तो जो सब्ज़ी का टेस्ट है उतना ही अच्छा निकल के आता है। ऑयल सेपरेट हो चुका है, उसके बाद हम यहाँ मलाई डाल देंगे। ये दूध पे मलाई जो जम जाती है वही है, डेढ़ किलो दूध की हमने यहाँ मलाई पूरी डाल दी थी इस सब्ज़ी को बनाने के लिए। इस मलाई को डालने से जो टेस्ट अच्छा आता है। यदि आप मलाई नहीं पसंद करते हो तो इस जगह आप एक कटोरी के लगभग दूध भी डाल सकते हो या इसको भी चलाते हुए जो हम मिक्स कर देंगे इसमें और ऑयल घी जो हमारा सेपरेट हो जाएगा मलाई का, उस जब तक इसे भी हम पका लेंगे। हमारा जो है घी साइड से सेपरेट हो चुका है ऑयल भी। उसके बाद जो इसमें हमने जो पनीर काट के रख रखा था उसे ऐड कर देंगे इसमें। यदि आपको कच्चा पनीर पसंद नहीं हो तो आप फ्राई करके भी डाल सकते हो, तेल में तल के भी उसको पानी में रख देना, जिससे कि पनीर जो है अपना नरम ही रहे, नहीं तो पनीर जो है कड़क हो जाता है खींचा खींचा सा। और इसको जो हम थोड़ा सा मसाले और डाल देंगे अच्छी चटपटी बनाने के लिए, यहाँ shahi paneer मसाला डाल दिया एक चम्मच, और आधी चम्मच से थोड़ा सा कम यहाँ हमने सब्जी मसाला डाल दिया है। इन सभी को आप चलाते हुए मिक्स कर देंगे। यदि आपके पास सब्जी मसाला ना हो तो आप इस जगह गरम मसाला भी डाल सकते हो, तो उसका भी जो टेस्ट है वो अच्छा आता है इस सब्जी में।
हम जो सब्ज़ी रसीली बना रहे हैं, उसके लिए हमने यहाँ एक गिलास पानी डाल दिया है और थोड़ा सा पानी और डाल देंगे, एक डेढ़ गिलास के लगभग जो हमने यहाँ पानी पूरा यूज़ किया है सब्ज़ी बनाने के लिए, क्योंकि अभी इस सब्ज़ी को हम जब पकाएँगे तो और भी ज़्यादा गाढ़ी होती चली जाती है। और इसको जो है टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें अब हम नमक डाल देना। नमक जो है पहले की ध्यान रखते हुए डालना, क्योंकि आपने कुछ नमक टमाटरों में भी डाला था सॉफ्ट करने के लिए। और है ना, उसके बाद जो है इसको पकने देंगे। पाँच से छः मिनट यहाँ अच्छे से हम इसको खदका लेंगे और चलाते हुए जो है हम इसको अगली बगली से भी यहाँ मिक्स कर देंगे। बिना कवर करे ही इसे हम खदका लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और हमारी सब्ज़ी जो है सात से आठ मिनट हमने पका ली है, एकदम परफेक्ट जो है सब्ज़ी बन चुकी है। रसीली शाही पनीर की सब्ज़ी बनाई है ये हमने और जो बिल्कुल एकदम क्रीमी क्रीमी सी है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है ये। थोड़ी सी हमने यहाँ चीज़ कद्दूकस करके इस पर डाल दी थी, जिससे कि जो टेस्ट है वो और भी अच्छा हो जाता है। ये सब्ज़ी खाने में आपको बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी, सेम आप इसी तरीके से बनाओगे तो। और ये फ्रेंड्स, इस सब्ज़ी को आप मेहमानों या किसी को भी क्या घर में भी बना के खा सकते हो, बहुत ही अच्छी लगती है कभी कभार। यदि फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो थोड़ी सी अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को देख।